हेलो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? I hope so कि आप लोग सब बढ़िया होंगे। तो आज के क्लास में हम लोग एक्सरसाइज 23.3 एक्सरसाइज 23.3 में कंटिन्यू करने वाले हैं जहां तक हमने किया था, यानी कि लास्ट क्लास में हमने 3.3 तक कंप्लीट कर लिया था क्वेश्चंस को। I hope कि आपने उसको अच्छे से समझ लिया होगा। आज की क्लास में स्टार्ट करेंगे Question number 3.4 से, ठीक है। अब इससे पहले कि हम लोग क्लास को स्टार्ट करें, सबसे पहले कमेंट सेक्शन में जाएं, जाकर आप प्रेजेंट लिख दें एंड then उसके बाद आज का क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं एंड क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन हमसे क्या बोल रहा है? सबसे पहला क्वेश्चन ये बोल रहा है कि अगर tan theta plus cot theta जो है वो 2 के बराबर है, then let us determine the value of tan theta minus cot theta, ठीक है। तो हमें tan theta plus cot theta दिया हुआ है, हमें tan theta plus cot theta जो है वो दिया हुआ है, tan theta plus cot theta कितना दिया हुआ है, 2 दिया हुआ है, ठीक है। एंड हमसे पूछा क्या है, हमसे पूछा है कि tan theta minus cot theta कितना होगा। तो कितना होगा भाई, देखो क्या इन दोनों के साथ कोई ऐसा आइडेंटिटी है क्या? तो नहीं, tan और कॉट दोनों के साथ कोई आइडेंटिटी नहीं है। हमने जो तीन आइडेंटिटीज़ पढ़ा था, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो लास्ट की क्लास को आप ज़रूर देखें, यानी कि जिसमें मैंने आइडेंटिटीज़ पढ़ाया है, ठीक है। अभी अगर हम लोग देखें तो इसमें आइडेंटिटी तो नहीं है, लेकिन एक चीज़ है, और वो चीज़ क्या है, एक रिलेशन है, और वो रिलेशन ये है कि tan theta basically बराबर होता है वन बाई कॉट थीटा का, है ना। यानी कि कॉट थीटा का रेसिप्रोकल करेंगे तो tan theta आएगा, tan theta का रेसिप्रोकल करेंगे तो we will get cot theta. Clear है। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे ना, इसी चीज़ का इस्तेमाल करके, यानी यही कॉट थीटा tan theta का जो रि-, रि-, रिलेशन है, इसको इस्तेमाल करके हम लोग जो ऊपर में दिया हुआ है इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो देखो, अगर मैं यहाँ पे tan theta को इसी तरीके से रहने देता हूँ, tan theta plus cot theta को मैं क्या करता हूँ, वन बाई tan theta लिख देता हूँ, ठीक है। कॉट थीटा को मैं क्या कर रहा हूँ, वन बाई tan theta लिख दे रहा हूँ, ठीक है। अब ये किसके बराबर हो गया, 2 के बराबर हो गया। नाउ यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे देखो आपका बेसिकली हो जाएगा tan theta का होल स्क्वायर प्लस वन और is equals to two tan theta. कैसे हुआ भैया ये सारा कुछ? तो सिंपली मैंने इसका एलसीएम लिया तो tan theta एलसीएम आया और वो जाकर इसके साथ मल्टीप्लाई हुआ तो tan स्क्वायर थीटा आ गया। ये 1 के नीचे tan theta पहले था तो यहाँ पे 1 ही रह जाएगा, एंड ये पूरा नीचे वाला tan theta right hand side में मल्टीप्लाई होगा तो 2 से मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। नेक्स्ट आप इसको क्या कर सकते हो, इसको सिंपली आप tan स्क्वायर थीटा जो है उसको ऐसे ही रहने देंगे, ठीक है, माइनस टू टेन थीटा, तो माइनस टू टेन थीटा भी ऐसे ही रहने देंगे, and plus one is equals to क्या हो रहा है हमारा, is equals to हमारा 0 हो रहा है। अब आगे क्या करेंगे, देखो दो ऑप्शन आपके पास है, आइदर आप यहाँ पे देखो कि क्या कोई फॉर्मूला फ्रेम हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर फॉर्मूला फ्रेम हो रहा है that means कि बहुत अच्छी बात है, एंड अगर फॉर्मूला फ्रेम नहीं हो रहा है यहाँ पे तो हम लोग क्या करेंगे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन का यूज़ करेंगे। लेकिन यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि एक फॉर्मूला फ्रेम हो रहा है। क्या फॉर्मूला है देखो, अगर मैं यहाँ पे टेन स्क्वायर थीटा को टेन स्क्वायर थीटा ही रहने दूँ एंड ये माइनस टू टेन थीटा को भी minus two tan theta into one लिख दूँ एंड प्लस वन को मैं वन का स्क्वायर कर दूँ इज इक्वल्स टू ज़ीरो, तो अब अगर आप इसको देखोगे तो आप इजीली लिख सकते हो कि हमारा टेन थीटा माइनस वन का होल स्क्वायर, ठीक है। इस चीज़ को एकदम अच्छे से देखो, यहीं पे सारा मेन आपका खेल है इस पूरे के पूरे क्वेश्चन में। तो अब ये क्या हो गया, अब ये आपका एक क्या बन गया, फॉर्मूला बन गया, ठीक है, यानी टेन थीटा माइनस वन का होल स्क्वायर हो गया एंड ये किसके बराबर है, जीरो के बराबर। इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि टेन थीटा जो है हमारा वो किसके बराबर हो गया, टेन थीटा जो है वो हमारा वन के बराबर हो गया, ठीक है, बढ़िया। तो ये कंक्लूजन हमारा यहाँ से निकल गया। कैसे हुआ, तो टेन थीटा माइनस वन का whole square is equals to zero, that means के tan theta minus one is equals to zero, that means के टेन थीटा और माइनस वन को जब राइट हैंड साइड में भेजूंगा तो वो प्लस वन बन जाएगा। तो आपके पास टेन थीटा का वैल्यू पता चल गया। नेक्स्ट क्या करना है, देखो नेक्स्ट क्या करना है उसको देखते हैं। पहले यहाँ पे एक लाइनिंग ले लेता हूँ मैं। नेक्स्ट आप पेज में, नेक्स्ट पेज में जाएं एंड यहाँ पे भी एक लाइनिंग मैं ऐसे दे देता हूँ। तो हमारे को क्या पता चला कि जो टेन थीटा है ना उसका वैल्यू बेसिकली वन के बराबर है। गुड। लेकिन हमें क्वेश्चन क्या बोला है कि tan theta minus cot theta का वैल्यू पूछा है। Tan theta minus cot theta कितना होगा ये हमसे पूछा है। अगर इसको आप देखो तो इसको देख के क्या आप कॉट थीटा का वैल्यू पता कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हो। कॉट थीटा जो है वो वन बाई टेन थीटा होता है, है ना, वन बाई टेन थीटा होता है। इसका मतलब कॉट थीटा भी वन के बराबर ही होगा, होगा ना, बिल्कुल। समझ आया कैसे हुआ, क्योंकि आपका वन का रेसिप्रोकल वन होता है। तो इसका मतलब ये हो गया कि मैं टेन थीटा का वैल्यू निकाला हूँ वन, कॉट थीटा का वैल्यू निकाला हूँ वन, तो दोनों को पुट करूंगा और वैल्यू क्या आएगा जीरो, एंड ये जीरो हमारा क्या हो गया, ये जीरो हमारा हो गया आंसर। समझ आया? तो ये बेसिकली आपका हो गया ये वाला क्वेश्चन। मैंने आपको लास्ट में जो क्वेश्चन तीनों करवाया था ना, उसमें आइडेंटिटी के बारे में हम लोग बात कर रहे थे, है ना, कि आपको आइडेंटिटी देखना है कि मैच कर रहा है या नहीं। बट इस क्वेश्चन में क्या हो रहा था कि आइडेंटिटी मैच नहीं कर रहा था, बट स्टिल एक नया कॉन्सेप्ट आया कि भाई देखो आपके क्या ये आपका कुछ और भी मतलब रिलेशन बन रहा है क्या, तो हाँ बन रहा है, टेन और कॉट जो है वो एक दूसरे का रेसिप्रोकल है। गुड। नाउ बढ़ते हैं Question number 3.5 में। अगर ये क्वेश्चन नहीं समझ आया आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताना कि कौन सा पोर्शन नहीं समझ में आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि अगर sine theta minus cos theta, ठीक है, बराबर हो रहा है, किसके बराबर हो रहा है, सात बाई तेरह के बराबर हो रहा है, ठीक है, तो डिटरमाइन करें कि sine theta plus cos theta का वैल्यू कितना होगा। सिंपल एकदम, ओके। तो अब यहाँ पे sine theta minus cos theta का वैल्यू पता है, लेकिन sine theta plus cos theta का वैल्यू मुझे चाहिए। तो क्या इस दोनों के बीच का कोई रिलेशन है क्या? बिल्कुल रिलेशन है। तो मैं क्या करूंगा, मैं लिखूंगा कि देखो भाई मुझे पता है कि sine square theta plus cos square theta जो है वो किसके बराबर होता है, वन के बराबर होता है। एंड मुझे वैल्यू किसका दिया हुआ है, sine theta minus cos theta का। तो मैं कोशिश करूंगा इसको sine theta minus cos theta में कन्वर्ट करने का। तो इसके लिए मैं क्या करूंगा कि sine theta minus cos theta का होल स्क्वायर कर दूंगा, ठीक है। नाउ क्वेश्चन ये है कि अगर हम लोग इसको sine theta minus cos theta का होल स्क्वायर करेंगे तो इसके अंदर से एक एक्स्ट्रा टर्म आएगा which will be minus two sine theta cos theta. उसको मैं कैंसिल आउट करने के लिए plus two sine theta cos theta बाहर में मैंने लिख दिया, ठीक है, उसका एंटीडोट बाहर रेडी है, इज इक्वल्स टू वन। अब ये जो माइनस, ये जो साइन थीटा कॉस थीटा है ना, इसका वैल्यू तो हमें पता है, है ना पता, तो बिल्कुल पता है। तो क्या करेंगे हम लोग, इसका वैल्यू को पुट करेंगे which is seven by thirteen, ठीक है, ओके। नाउ ये सेवन बाई थर्टीन का क्या हो जाएगा, ये सेवन बाई थर्टीन का स्क्वायर होगा, ठीक है, इज इक्वल्स टू ये आपका क्या है, इज इक्वल्स टू नहीं, ये आपका basically plus two sine theta cos theta, इसको ऐसे ही रहने देते हैं, इज इक्वल्स टू वन हो जाएगा। अब इसका स्क्वायर करने से क्या होगा, इसका स्क्वायर करने से बेसिकली ये सेवन सेवन जो हो गया फोर्टी नाइन, एंड ये जो आपका नीचे में है ये क्या है, ये है आपका थर्टीन, तो थर्टीन का हो जाएगा थ्री थ्री जा nine, one sixty nine, right, okay. तो अब आगे क्या करेंगे, आगे आप एक काम कर सकते हो कि यहाँ पे जो है पहले उसको तो लिख लेते हैं कि two sine theta cos theta is equals to one, ठीक है, ये हमने लिख दिया। अब एक काम करता हूँ, ये वाला जो चीज़ है इसको कॉपी करके लेकर चलते हैं हम लोग नेक्स्ट वाले स्लाइड पे, ठीक है। तो नेक्स्ट वाला स्लाइड हमारा यहाँ है, इसको यहाँ लाके हमने पेस्ट कर दिया, उठा कर इसको हमने यहाँ पे डाल दिया। आगे का प्रोसेस करते हैं। तो मैं क्या चाह रहा हूँ कि टू साइन थीटा जो है वो एक तरफ रखता हूँ, two sine theta cos theta एक तरफ मैं रखता हूँ, ठीक है, इज इक्वल्स टू मैं क्या चाहता हूँ one minus forty nine by six one sixty nine में लिख दूँ, ठीक है, क्लियर है यहाँ तक। इसका मतलब ये हो गया कि two sine theta cos theta कितना होगा, तो two sine theta cos theta ना भैया यहाँ पे one sixty nine minus forty nine होगा। सो हम लोग यहाँ पे पहले चेक कर लेते हैं कि one sixty nine minus one sixty nine minus one forty nine कितना होता है, तो one sixty nine minus forty nine ये आपका एक सौ बीस होगा, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ एक सौ बीस divided by one sixty nine. Clear है यहाँ पे एकदम अच्छे से, बढ़िया। अब मैं क्या करूँगा, मुझे देखना है कि वैल्यू क्या चीज़ का चाहिए। मुझे वैल्यू चाहिए sine theta plus cos theta का वैल्यू चाहिए। तो अब जब sine theta plus cos theta का वैल्यू चाहिए तो हम क्या करेंगे ये सोचना यहाँ पे ज़रूरी है। तो देखो, मुझे sine theta plus cos theta का वैल्यू नहीं पता है, लेकिन मुझे पता करना है। तो इसके लिए देखो क्या करूँगा, अगेन वो वाला चीज़ यूज़ करूँगा कि भाई देख sine square theta plus cos square theta जो है वो आपका, कॉस स्क्वायर थीटा जो है वो आपका वन के बराबर होता है, ये तो हम लोगों को पता है, ओके। लेकिन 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 यहाँ पे अब जो फॉर्मूला मैं पुट करने वाला हूँ वो sine theta plus cos theta का होल स्क्वायर वाला फॉर्मूला यहाँ पुट कर दे रहा हूँ, कर दे रहा हूँ, ठीक है। इसका स्क्वायर करूंगा तो अंदर से क्या आएगा, plus two sine theta cos theta, जिसको एलिमिनेट करने के लिए बाहर में minus two sine theta cos theta मैं रख दूंगा, ठीक है। अब देखो कैसे ये क्वेश्चन बनेगा। यहाँ पे मेरे को साइन थीटा कॉस थीटा का वैल्यू नहीं पता है, इसको इसी तरीके से बस रहने दीजिए आप, ठीक है।
लेकिन यहाँ पे जो माइनस टू है ना साइन थीटा कॉस थीटा, तो यहाँ पे टू थीटा मतलब two sine theta cos theta का वैल्यू आपको पहले से पता है, जिसको आप यहाँ पे पुट कर दें तो हो गया one twenty divided by one sixty nine is equals to one हो गया। अब इसका स्क्वायर को अभी ऐसे ही रहने दें आप। अब आगे क्या करेंगे, आगे ये जो sine theta plus cos theta का होल स्क्वायर है इसको आप ऐसे ही रहने दो, अभी इसके छाड़ इसके साथ छेड़छाड़ ना करके आप इसको इधर लेकर आओ और ये हो जाएगा आपका 120 डिवाइडेड बाई 169। समझ आया? तो अब क्या करेंगे, अब उसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। सॉल्व किसको करेंगे, तो यहाँ पे एलसीएम लेंगे तो 169 आएगा, ऊपर में भी 169 हो जाएगा, 169 प्लस 120 हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग 169 प्लस 120 हम लोगों ने लिख दिया, तो 169 प्लस 120 कितना होता है, 289 होता है। तो ऊपर में हो गया आपका 289 डिवाइडेड बाई 169, ठीक है। अब अगर मैं ये पता करना चाह रहा हूँ कि 289 जो है वो किसका है, तो 17 का, ओके। तो यहाँ पे आप थोड़ा सा इधर आते हैं हम लोग, क्या हो रहा है कि अगर मैं यहाँ पे लिखूँ कि sine theta plus cos theta कितना होगा, तो sine theta plus cos theta will be root under कितना आया हमारा 289 डिवाइडेड बाई 169, ठीक है। अब ये 289 डिवाइडेड बाई 169 जो हमारा आ रहा है ये किसके बराबर होगा, तो देखो साइन थीटा तो ऐसे ही रह जाएगा, प्लस कॉस थीटा को भी ऐसे ही रखना है, लेकिन ये जो आपका आएगा 289 के जगह पे हमारा हो जाएगा 17, क्योंकि 17 का स्क्वायर होता है 289, और 169 के जगह पे हो जाएगा 13, क्योंकि 13 का स्क्वायर होता है 169। और इस तरीके से आपने निकाला sine theta plus cos theta का वैल्यू, ठीक है, समझ आया। सो प्रोसेस वाज कॉम्प्लिकेटेड, लेकिन एक बारी आप इसको अच्छे से प्रैक्टिस कर लोगे ना, देन आपको इजी लगेगा, क्योंकि बस दिमाग में पता होना चाहिए कि कैसे ये हो रहा है, है ना। बढ़िया, चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बिल्कुल भैया, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है Question number 3.6। इसमें क्या बोल रहा है कि if sine theta cos theta बराबर है वन बाई टू का, then let us write by calculating the value of sine theta plus cos theta. तो इस बारी क्या किया है कि हमें sine theta and cos theta दोनों का वैल्यू जो है वो मल्टीप्लाई करके जो वैल्यू आ रहा है वो हमें दे रखा है, ठीक है। पूछा है हमसे कि sine theta plus cos theta का वैल्यू क्या होगा, तो कैसे निकालेंगे, वही प्रोसेस अप्लाई करेंगे कि हमको पता है कि sine square theta plus cos square theta जो है वो कितना होता है, तो भाई वन होता है, ठीक है। इसका क्या मतलब हो रहा है, इसका मतलब ये हो रहा है कि sine theta plus cos theta का अगर हम लोग होल स्क्वायर करते हैं तो क्या होगा, यहाँ पे हमें minus two sine theta cos theta लिखना पड़ेगा, ठीक है, एंड ये बराबर होगा वन का। अब आगे क्या करेंगे, देखो ये जो साइन थीटा है इसको ऐसे ही रहने देंगे, प्लस ये जो कॉस थीटा है इसको भी ऐसे ही रहने देंगे, लेकिन यहाँ पे जो माइनस है और टू है उस टू के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे किसको, sine theta into cos theta का वैल्यू जो कि वन बाई टू होगा, ठीक है, and this will be one. अब अगर आप ध्यान से देखें तो ये टू ये टू कट गया, बचेगा क्या हमारा माइनस वन। मैं क्या कर रहा हूँ, उस माइनस वन को क्या कर रहा हूँ, उस साइड भेज दे रहा हूँ, ठीक है।
जो हमारा यहाँ पे माइनस वन बचेगा उस माइनस वन को मैं उस साइड भेज दूंगा, तो क्या होगा देखो, sine theta plus cos theta is equals to one plus one हो गया टू, और ये अभी होल स्क्वायर के फॉर्म में है तो रहने देते हैं। एंड लास्ट स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, लास्ट स्टेप में simply sine theta plus cos theta को ऐसे लिखेंगे एंड ये जो टू है ये अब रूट टू बन जाएगा, ठीक है। सो इस तरीके से ये वाला थोड़ा सा इजी था, सिंपल था, लेकिन ये जो क्वेश्चन है ये आपका इससे पहले जो हमने क्वेश्चन सॉल्व किया उसी के कॉन्सेप्ट को लेकर ये आगे बढ़ रहा था, ठीक है, समझ गए आप। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 3.7। 3.7 में क्या बोला है कि अगर sec theta minus tan theta one by root three है, then let us determine the values of both. Tan theta का भी वैल्यू बताओ आप और सेक थीटा का भी वैल्यू आप बताओ। तो सबसे पहला क्वेश्चन कि क्या sec theta and tan theta के बीच में कोई आइडेंटिटी है क्या? तो बिल्कुल है। कौन सा आइडेंटिटी है भाई? तो आइडेंटिटी ये है कि sec square theta minus tan square theta क्या होता है? वन होता है, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसको हम लोग ब्रेक कर देंगे, sec theta plus tan theta, और इसको फिर जो ये हुआ है ना इसको मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, sec theta minus tan theta से। गुड, वेरी गुड, ये आपका वन के बराबर अभी भी है। नाउ अब क्या करेंगे कि हमारे पास वैल्यू ऑलरेडी है, है ना। लाइक देखो, अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो सेक थीटा है, टेन थीटा है, sec theta minus tan theta is equals to one है। हमारे पास वैल्यू ऑलरेडी दिया हुआ है sec theta minus tan theta का, तो मैं उसको यहाँ पे पुट कर देता हूँ। कैसे देखो, ये रहा आपका sec theta plus tan theta, ठीक है, एंड इसके साथ जो मल्टीप्लाई हो रहा है वो क्या हो रहा है, sec theta minus tan theta, उसके जगह पे मैं वन बाई रूट थ्री लिख देता हूँ। ये किसके बराबर हो गया, वन के बराबर। इसका मतलब क्या हो रहा है कि sec theta plus tan theta जो है वो किसके बराबर है, रूट थ्री के बराबर है। अब अगर मैं इसको इक्वेशन वन मान लेता हूँ एंड इसको इक्वेशन टू मान लेता हूँ, तो क्या इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके हम लोग सेक थीटा और टेन थीटा दोनों का वैल्यू निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे लिखूँ कि सिंपली क्या करना है, आप सिंपली यहाँ पे लिखोगे एडिंग, एडिंग वन एंड टू, ठीक है भाई, वन एंड टू को हमें ऐड करना है। सो वन क्या है, वन आपका है sec theta minus tan theta, तो sec theta minus tan theta, ठीक है, इज इक्वल्स टू क्या होगा, one upon root one by root three, ठीक है। एंड प्लस किसको करना है इसके साथ, तो sec theta plus tan theta को करना है, तो हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे, sec theta plus tan theta, ठीक है। तो sec theta plus tan theta लिख दिया, इज इक्वल्स टू क्या होगा, इज इक्वल्स टू हमारा रूट अंडर थ्री होगा, तो रूट अंडर थ्री हमने यहाँ पे लिख दिया, डिवाइडेड बाई क्या करना है आगे देखो, ये जो टेन थीटा, ये जो टेन थीटा ये कट जाएगा, बचेगा क्या यहाँ पे टू सेक थीटा, ठीक है, इज इक्वल्स टू ऐड कर रहे हैं ना, तो सिंपली ये दोनों भी ऐड हो जाएगा, यानी one by root three plus root three हो जाएगा। इसका मतलब क्या होगा कि सेक थीटा जो है वो बेसिकली आपका ये जो टू इधर मल्टीप्लाई में था उधर जाके डिवाइड में हो जाएगा, और अंदर में अगर हम लोग रूट थ्री इसका ले लें तो ये क्या हो जाएगा, वन प्लस थ्री हो जाएगा, ठीक है।
यानी कि सेक थीटा जो हमारा आ रहा है वो क्या आ रहा है, वन प्लस थ्री कितना होता है, फोर डिवाइडेड बाई टू, यानी कि two, two by root three आ रहा है, ठीक है। ये क्या निकला हमारा, ये निकला आपका सेक थीटा का वैल्यू, ठीक है। सो ये हो गया आपका सेक थीटा का वैल्यू। अब जब सेक थीटा का वैल्यू आपके पास आ गया है तो आपको क्या करना है, आप दो तरीके से काम कर सकते हो। आइदर आप वो वाला तरीके से जा सकते हो जिसमें हाइपोटेन्यूज वगैरह का यूज़ करके आप क्या करोगे, आप पाइथागोरस थ्योरम का यूज़ करके निकाल लोगे एक और साइड और उसको यहाँ पे टेन थीटा वाले में पुट कर दोगे। दूसरा ऑप्शन जो आपके पास है वो है कि सिंपली आप एक काम करें कि आप यहाँ पे पहला वाला इक्वेशन लें, सॉरी दूसरा वाला इक्वेशन लें, और दूसरा इक्वेशन क्या है हमारा कि sec theta plus tan theta is equals to root three, ये हमारा दूसरा इक्वेशन है। मैं यहाँ पे सेक थीटा का वैल्यू पुट कर दूंगा which is two by root three plus tan theta को ऐसे ही रहने दूंगा because we don't know the value of tan theta, तो ऐसे ही रहने देते हैं। अब क्या होगा कि tan थीटा जो है वो बराबर हो जाएगा हमारा root three minus two by root three का, ठीक है, यहाँ तक। सो अब अगर हम लोग इसको सॉल्व करें कि रूट थ्री माइनस, तो ये क्या हो जाएगा आपका, ये आपका वन बाई रूट थ्री हो जाएगा। एंड इस तरीके से आप क्या कर लिए, इस तरीके से आपने वैल्यू निकाल लिया। किसका वैल्यू निकाल लिया आपने, आपने सेक थीटा का वैल्यू निकाल लिया एज वेल एज अपने tan थीटा का भी वैल्यू निकाल लिया। I hope कि आपको समझ आया हो ये क्वेश्चन। नाउ बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है Question number 3.8, ठीक है। कहाँ तक हमने किया अभी, Question number 3.7 किया, 8 करते हैं। इसमें बोला कि अगर cosec theta plus cot theta root three है, ठीक है ना, तो cosec theta plus cot theta root three है दिया हुआ, ओके। तो हमसे ये बोला है कि आप cosec theta and cot theta दोनों का वैल्यू पता कीजिए, ठीक है। तो हमें इसका रिलेशन है क्या इन दोनों का? बिल्कुल भैया रिलेशन तो है ही है। क्या रिलेशन है? तो रिलेशन ये है कि cosec square theta minus cot square theta is equals to one होता है। यहाँ तक क्लियर है? तो अब इसको क्या करेंगे, इसको वही ब्रेक कर देंगे कि cosec theta plus cot theta, ठीक है ना, into cosec theta minus cot theta, cosec theta minus cot theta किसके बराबर होगा, वन के बराबर होगा। Now cosec theta plus cos theta का वैल्यू कितना है, रूट थ्री। तो मैं क्या करूंगा यहाँ पे सिंपली इसको रूट थ्री पुट कर दूंगा एंड ये आपका मल्टीप्लाई होकर क्या आएगा, ये आपका आ जाएगा cosec theta minus cot theta, ठीक है, इज इक्वल्स टू वन। इसका मतलब ये हो गया कि cosec theta minus cos cot theta जो है वो किसके बराबर है, तो cosec theta minus cot theta जो है वो वन बाई रूट थ्री के बराबर होगा। अब अगर आप ध्यान से देखें तो आपको cosec theta plus cot theta का वैल्यू भी पता है, आपको यहाँ पे cosec theta minus cot theta का भी वैल्यू पता है, दोनों का वैल्यू पता है। अब आप फर्दर क्या करोगे, अब आप यहाँ पे इन दोनों को ऐड करो, ठीक है। जैसे ही आप ऐड करोगे एग्जैक्टली जैसे पिछली बार हुआ था वैसे ही यहाँ पे आएगा। दोनों को ऐड करने से क्या होगा कि cot theta cot theta cut जाएगा और हमारा आएगा कि two cosec theta या फिर एक बार एक काम करता हूँ, इसको पूरा करके ही हम लोग देख लेते हैं, या आप आप सिंपली करके इसको देखना, दोनों को आप ऐड करना, ठीक है ना, पहला और दूसरा इक्वेशन को ऐड करोगे तो plus cot theta minus cot theta cut जाएगा, एंड कट के आपके पास क्या आ जाएगा, टू कोसेक थीटा आ जाएगा, ठीक है, इज इक्वल्स टू क्या आएगा, root three plus one by root three, ये आपका आ गया। क्लियर? ओके, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं यहाँ पे, एंड यहाँ पे आगे का सॉल्व करते हैं। इसको पहले यहाँ से मैं उठा लेता हूँ एंड उठाकर इसको लेकर चलते हैं यहाँ ऊपर, ठीक है, यहाँ पे। ओके, अब क्या होगा देखो, ये जो कोसेक थीटा था तो इसको ऐसे लिखता हूँ, cosec theta is equals to क्या हो जाएगा हमारा, ये जो root three into root three multiply होगा तो three plus one four divided by root three, तो यहाँ पे हो गया four divided by root three, and इधर से जो टू आएगा वो आपका वन बाई टू बन जाएगा, ठीक है। सो ओवरऑल हमारा वैल्यू क्या आया, ओवरऑल हमारा वैल्यू आया cosec theta is equals to two by root three. Good, very good, हो गया। अब जब कोसेक थीटा का वैल्यू मुझे पता चल गया तो क्या मैं कॉट थीटा का वैल्यू निकाल लूँगा? बिल्कुल निकाल लूँगा। मैं क्या बोलूँगा कि देखो cosec theta plus cot theta बराबर किसका है भाई, तो cosec theta plus cot theta बराबर है रूट थ्री का, तो रूट थ्री लिख दिया मैंने। एंड यहाँ से मैं टू बाई रूट थ्री लिख दूंगा इसका वैल्यू, बिकॉज हमने इसका वैल्यू निकाल लिया है, plus cot theta is equals to root three. And now ये जो कॉट थीटा है इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, root three minus two by root three होगा। इसका मतलब ये हो गया कि कॉट थीटा जो है हमारा वो किसके बराबर हो जाएगा, वन बाई रूट थ्री के बराबर हो जाएगा। बात समझ आया? सो इस तरीके से एग्जैक्ट सेम क्वेश्चन था, यानी जो हम लोगों ने इससे पहले क्वेश्चन किया था वो एग्जैक्टली यही क्वेश्चन था, 3.7 वाला भी, वहाँ पे जस्ट टर्म अलग अलग था, एंड ये भी एग्जैक्टली वही क्वेश्चन है। नाउ इस क्वेश्चन में क्या बोला है, Question number 3.9 में बोल रहा है कि अगर sine theta plus cos theta divided by sine theta minus cos theta is equals to seven है, then let us write by calculating the value of tan theta. क्या करेंगे देखो ध्यान से, ये एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है। Sine theta plus cos theta हमें divided by sine theta minus cos theta हमें दिया हुआ है, ठीक है, is equals to seven. Cross multiplication कर दो सिंपली, तो क्या होगा, ये होगा, ठीक है, ये आपका sine theta plus cos theta रहेगा एंड ये आपका seven sine theta minus seven cos theta हो जाएगा। अब आपको क्या करना है देखो, आप ना कॉस को एक तरफ भेजो, साइन को एक तरफ भेजो, तो जब साइन को एक तरफ भेजोगे और कॉस को एक तरफ भेजोगे ना तो क्या हो जाएगा देखो, सेवन साइन थीटा माइनस क्या हो जाएगा साइन थीटा, ये हो गया एक साइड, एंड एक साइड क्या हो जाएगा, एक साइड आपका हो जाएगा cos theta and plus seven cos theta, ये हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आपका आ जाएगा सिक्स साइन थीटा, है ना, six sine theta is equals to ये सेवन और एक एट कॉस थीटा हो जाएगा। आपको पता है कि टेन थीटा क्या होता है, टेन थीटा क्या होता है हमारा, टेन थीटा हमारा होता है sine theta by cos theta, ठीक है, सिंपल। क्या यहाँ पे sine theta by cos theta लिख सकते हैं हम लोग? बिल्कुल। यहाँ पे साइन थीटा डिवाइडेड बाई आप इसको कॉस थीटा कर दो, एंड इधर क्या क्या हो जाएगा, एट बाई सिक्स हो जाएगा, यानी कि हमारे पास वैल्यू क्या आ गया, फोर बाई थ्री आ गया, ठीक है। एंड इस तरीके से हमने आंसर इसका निकाल दिया। बहुत ही सिंपल था, लेकिन स्टार्टिंग में जब आप इसको देखोगे तो बहुत कंफ्यूजन कंफ्यूजन लगेगा आपको कि क्या लिखें यहाँ पे हम लोग, ठीक है। बट ये इस तरीके से सॉल्व होगा। I hope कि आज का क्लास आपको समझ में आया हो और सारे क्वेश्चंस को आप अच्छे से बना लोगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिए। Thank you.